NEET exam paper 2024 Q six series biology question paper zoology question number एक सौ इक्यावन से लेकर के 200 तक। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।
Zoology section A question number एक सौ इक्यावन से लेकर के एक सौ पचासी तक। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। सामान्य जुकाम, rhinovirus, haemozoin, plasmodium, Widal test, typhoid, allergy, धूल व चीचड़ी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सम्मिलित करना है। कोकेन, एरिथ्रोजाइलम, हीरोइन, पेपेवर सेमनीफेरम, अफीम पोस्ता जिसको पेपेवर सेमनीफेरम कहते हैं, हीरोइन इससे प्राप्त होता है। मार्फिन, मार्फिन भी पेपेवर सेमनीफेरम से प्राप्त होती है, लेकिन ये दर्द निवारक औषधि है, शल्य चिकित्सा में दी जाती है। मैरिजुआना ये कैनाबिन कैनबिस सैटाइवा यानी कि भांग। ऑप्शन चार इसका सही होगा। मिलान करना है। रेशीय संधि, कपाल की गति, कोई गति नहीं होती रेशीय संधि में। उपास्थि युक्त संधि, ये निकटवर्ती कशेरुकी सीमित गति। कब्जा संधि, घुटना चलने में सहायता करती है कब्जा संधि। कंदुक खलिका संधि, ह्यूमरस एवं अंश मेखला घूर्णी गति। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। निम्न में कौन सा स्वप्रतिरक्षा विकार है? माइस्थेनिया ग्रेविस, रूमेटॉइड संधिशोथ और systematic lupus erythematosus S L E. तो राइट आंसर हो जाएगा ए बी ई।
निम्न में कौन फैलोपियन नलिका का अवयव नहीं है? गर्भाशयी फंडस, यूटेरिन फंडस फैलोपियन नलिका का अवयव नहीं है। संकीर्ण पथ, कीपक, तुम्बिका ये फैलोपियन नलिका के अवयव है। पेंगुइन और डॉल्फिन के फ्लिपर्स उदाहरण है अभिसारी विकास के। ऑप्शन तीन। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन ये है वातस्फीति। क्राई वन एवी मक्का छेदक। क्राई फर्स्ट एसी कपास बॉलवर्म। एंजाइम प्रतिस्थापन चिकित्सा एडीए की कमी। ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। ऑप्शन तीन। नीचे दिए गए आरेख में ई कोलाई क्लोनिंग संवाहक पीबीआर 322 के प्रतिबंधन स्थल दर्शाए गए हैं। एक्स एवं वाई जीन की भूमिका का पता लगाओ। एक्स ओरी है ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन, जो जो बंधित डीएनए की कॉपी की संख्या को नियंत्रित भी करता है और उसकी प्रतिकृति का भी आरंभ करता है, और वाई उस प्रोटीन का निर्माण करता है जो प्रतिकृति में प्लाज्मिड के प्रतिकृति में सम्मिलित होती है। तो ऑप्शन दो इसका राइट आंसर होगा। नीचे दो कथन दिए गए हैं, इनमें से एक अभिकथन ए और दूसरा कारण आर है। अभिकथन ए, शिशु के स्वस्थ विकास के लिए उसकी वृद्धि के आरंभिक काल में कुछ समय तक डॉक्टर शिशु को स्तनपान कराने की सलाह देता है। सही है। कारण आर, कोलेस्ट्रम में कई प्रकार के प्रतिरक्षी होते हैं जो नवजात शिशु में प्रतिरोधी क्षमता उत्पन्न करने के लिए परम आवश्यक है। तो दोनों ही सही है और इसका कारण भी और स्पष्टीकरण भी सही है। ऑप्शन एक। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस के टीआई प्लाज्मिड का अर्थ है यह ट्यूमर प्रेरक प्लाज्मिड है।
ये पादपों में गांठ उत्पन्न करता है, ट्यूमर उत्पन्न करता है। ऑप्शन तीन राइट आंसर। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। प्लूरोब्रैंकिया, प्लूरोब्रैंकिया ये टीनोफोरा में प्लूरोब्रैंकिया। रेती जीवा मोलस्का में पाई जाती है। स्टेमोकॉर्ड हेमिकॉर्डेटा संघ के प्राणियों में पाई जाती है और वायुकोश ऑस्टिकथीज यानी अस्थिल मछलियों में पाई जाती है। वायुकोश ऑस्टिकथीज अस्थिल मछलियों में पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। नीचे मानव विकास की कुछ अवस्थाएँ दी गई है, इनको भूत से नवीन के सही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो सबसे पहला है होमो हैबिलिस, होमो इरेक्टस दो, निएंडरथल होमो निएंडरथेलियंस तीन और होमो सेपियंस चार। तो यहाँ पर A D C B, A D C B option चार सही होगा। निम्न में कौन स्टेरॉयड हार्मोन नहीं है? ग्लूकेगोन स्टेरॉयड हार्मोन नहीं है, यह प्रोटीन हार्मोन है, पेप्टाइड हार्मोन है। जबकि कॉर्टिसोल, टेस्टोस्टेरोन और प्रोजेस्टेरोन स्टेरॉयड हार्मोन है। अगला क्वेश्चन, तिलचट्टे के दोनों लिंगों में एक जोड़ी संधियुक्त तंतुमय संरचनाएँ जिन्हें गूदीय लूम कहते हैं उपस्थित होती है। तो नर और मादा दोनों में दसवें खंड में गूदीय लूम पाई जाती है। ऑप्शन दो राइट आंसर होगा। निम्न में कौन सा घटक हार्डी वेनबर्ग साम्यावस्था को प्रभावित नहीं करेगा, यानी कि विविधता नहीं लाएगा? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा जीन पूल। जीन पूल जब स्थिर होगा तो विविधता नहीं आएगी। विविधता किससे आएगी? आनुवांशिक पुनर्योजन से, आनुवांशिक विचलन से और जीन प्रवाह से।
सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। पॉन्स, पॉन्स मस्तिष्क के विभिन्न भागों को आपस में जोड़ता है। पॉन्स मस्तिष्क के विभिन्न भागों को आपस में जोड़ता है। हाइपोथैलेमस में तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं पाई जाती है। मेडुला में श्वसन और जठर स्रावों के नियंत्रित करता है। श्वसन और जठर स्रावों को नियंत्रित करता है मेडुला। और अनुमस्तिष्क तंत्री कोशिकाओं को अतिरिक्त स्थान प्रदान करता है, स्थिति और संतुलन नियंत्रण करता है अनुमस्तिष्क। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। डाउन सिंड्रोम इक्कीसवें गुणसूत्र की त्रिगुणता के कारण होता है। अल्फा थैलेसीमिया ये सोलहवें गुणसूत्र के कारण होता है। और बीटा थैलेसीमिया ये ग्यारहवें गुणसूत्र के कारण होता है। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम एक्स गुणसूत्र के कारण होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन तीन, ऑप्शन तीन। दिए हुए टेम्पलेट के लिए डीएनए निर्भर आरएनए पॉलीमरेज का उत्पाद क्या होगा? डीएनए से आरएनए बनता है तो थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल होता है और इसमें ऑप्शन एक सही होगा जब इसको हम चेक करेंगे तब। नीचे दो कथन दिए गए हैं, ए अभिकथन तथा दूसरा कारण आर. अभिकथन ए, एफ एस एच मादा में अंडाशयी पुटकों और नर में लीडिंग कोशिकाओं पर कार्य करता है, सही है। कारण आर, मादा में वृद्धि करते हुए अंडाशयी पुटक एंड्रोजन स्रावित करते हैं, जबकि मानव नर में अंतराली कोशिकाएं एंड्रोजन स्रावित करती है। फिर मादाओं में वृद्धि करते हुए अंडाशयी पुटक एस्ट्रोजन का स्राव करती है और नर में एंड्रोजन का। तो ये भी ऑप्शन सही है और दोनों कारण सही है और दोनों का ऑप्शन एक सही होगा।
निम्न में कौन सी प्राकृतिक या परंपरागत गर्भ निरोध विधि नहीं है? तो यहाँ पर नहीं बतानी है। तो कोइटस इंटरप्टस ये बाह्य स्खलन है। आवधिक संयम यानी दसवें दिन से लेकर के सत्रहवें दिन, और स्तनपान अनावर्त यानी कि बच्चे को दूध पिलाना, और वोल्ट। तो वोल्ट क्या है? प्राकृतिक अवरोध नहीं है, ये बैरियर है। तो तीन विधियां हैं प्राकृतिक निरोध की, वोल्ट नहीं, ऑप्शन चार इसका राइट आंसर होगा। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। औषधि रहित आईयूडी, औषधि रहित आईयूडी है लिप्पेस लूप। तावा मोचक आईयूडी मल्टीलोड तीन सौ पिचहत्तर कॉपर। हार्मोन मोचक आईयूडी एल एन जी ट्वेंटी, इसको प्रोजेस्ट्रॉन भी कहते हैं। और अंतर्रोप, अंतर्रोप में प्रोजेस्ट्रॉन का ही उपयोग किया जाता है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। एनेलिडा सत्यगुही प्राणी है। पोरीफेरा कूटगुहिक प्राणी, तो कूटगुहिक पाया जाता है एस के हेलमिन्थीज में, तो ये भी गलत है। एस के हेलमिन्थीज अगुही के, जब ये कूटगुही के। प्लेटी हेलमिन्थीज कूटगुही होते हैं, ये भी गलत है। तो इसमें ये ए सही है और ए का ऑप्शन दो सही है। ए बी सी के रूप में तीन प्रकार की पेशी दी गई है। सुमेलित युग्म और उनकी मानव शरीर में उनकी स्थिति को पहचानिए। तो ए है कंकाल पेशी, बी है चिकनी पेशी, सी है हृदय पेशी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और चिकनी पेशी पाई जाती है आमाशय में, हृदय पेशी हृदय में, और कंकालीय पेशी त्रिशिरस्का। तो यहाँ पर चिकनी पेशी आमाशय में होती है, तो वी चिकनी पेशी ऑप्शन दो सही आंसर होगा, ऑप्शन दो राइट आंसर।
हृदय में क्रिया विभव के संवहन के मार्ग की निम्न अवस्थाएँ हैं। एसए नोड से क्रिया विभव उत्पन्न होता है, एसए नोड से ए बी नोड पे जाता है, एसए नोड एसए नोड से A B node, sorry SA node से ए बी नोड में जाता है, फिर ए बी नोड से ए बी बंडल में जाता है, ए बी बंडल से ए बी बंडल शाखा में विभाजित हो जाता है और फिर पुरकिंजी तंतु बनते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। लाइपेज लाइपेज वसा का पाचन करता है, इसमें एस्टर बंध पाए जाते हैं। न्यूक्लिएज न्यूक्लिक अम्ल का पाचन करता, फास्फोडाइएस्टर बंध पाए जाते हैं। प्रोटीएज प्रोटीन का पाचन करता, पेप्टाइड बंध पाए जाते हैं। एमाइलेज ये पॉलीसेकेराइड का पाचन करता है, ग्लाइकोसिडिक बंध पाए जाते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। अक्ष सूत्र पक्षमाभ एवं कशाभिकाएँ अक्ष सूत्र में पाई जाती है। बैलगाड़ी के पहिए के सम पैटर्न होता है तारक केंद्र। क्रिस्टा पाई जाती है माइटोकॉन्ड्रिया एवं सूत्र कणिका में। सैटेलाइट क्या है? एक डीएनए है। तो ऑप्शन चार इसका राइट आंसर होगा। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। विशिष्ट लक्षण सिनेप्टोनीमल सम्मिश्र पाया जाता है। सिनेप्टोनीमल सम्मिश्र का निर्माण होता है जाइगोटीन अवस्था यानी युग्मपट में। काइजमेटा का उपांती भवन होता है पारगतिक्रम अवस्था यानी डाइकाइनेसिस अवस्था में। गुणसूत्र पतले धागे जैसे दिखाई देते हैं तनुपट्ट अवस्था यानी लेप्टोटिन में। और रिकॉम्बिनेज यानी पुनर्योगज ग्रंथियां दिखाई देती है पैक्टिन अवस्था यानी स्थूल पट्ट अवस्था में। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। कूपिका में निम्न में से कौन से घटक ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनाने के लिए अनुकूल है? ऑक्सीजन का उच्च दाब और अपेक्षाकृत कम हाइड्रोजन आयन सांद्रता इसके लिए अनुकूलतम है। ऑप्शन दो इसका राइट आंसर होगा।
सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। टेरोफिल्लम, टेरोफिल्लम को एंजल मछली कहते हैं। मिक्साइन यानी मिक्सिन को हैगफिश कहते हैं, ये पेट्रोमाइजोन के साथ में है। प्रोटिस्ट, प्रिस्टिस, प्रिस्टिस एक आरा मछली है जिसका मुंह आरी के जैसा होता है। एक्सोसीटस, एक्सोसीटस उड़न मछली है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, ऑप्शन दो। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। टाइफाइड जीवाणु जनित रोग है। लिस्मेनिया प्रोटोजोआ जनित रोग है, लिस्मेनिया डोनवानी। रिंगवर्म कवक जनित रोग है। फाइलेरियसिस ये सूत्रकृमि रोग है जिससे फीलपांव हो जाता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन दो होगा। निम्न कथनों में से कौन सा गलत है? एक बायोरिएक्टर वांछित उत्पाद पाने के लिए अनुकूलतम परिस्थितियां प्रदान करता है, ये भी सही है। बिलोडक प्रकार के बायोरिएक्टर सर्वाधिक उपयोग में आते हैं, ये भी सही है। और बायोरिएक्टर छोटी मात्रा में जीवाणु संवर्धन के उत्पादन के लिए उपयोग में लाए जाते हैं, जबकि बायोरिएक्टर का उपयोग अधिक से अधिक मात्रा में जीवाणु संवर्धन के लिए किया जाता है, यानी कि सौ लीटर से लेकर के एक हज़ार लीटर आयतन का प्रयोग किया जाता है। और बायोरिएक्टर में एक प्रक्षोभक सिस्टम, ऑक्सीजन प्रदाय तंत्र, झाग नियंत्रक तंत्र, पीएच नियंत्रक तंत्र, ये सारे तंत्र होते हैं। तो यहाँ पे यही ऑप्शन गलत है, तो ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर होगा। नीचे दो कथन दिए गए हैं। कथन एक, वृक्काणु में हेनले पास की अवरोही भुजा जल के लिए अपारगम्य है और विद्युत अपघट्य के लिए पारगम्य है, सही है। समीपस्थ सम्मिलित नलिका सरल स्तंभाकार नहीं होगा, यहाँ पर घनाकार ब्रुश बॉर्डर उपकला से बनी होती है और पुनरावशोषण के लिए सतही क्षेत्र बढ़ाती है, तो ये गलत है। तो राइट आंसर हो जाएगा पहला सही, दूसरा गलत, ऑप्शन तीन इसका सही आंसर होगा।
नीचे दो कथन दिए गए हैं। कथन एक, योनि छद की उपस्थिति या अनुपस्थिति कौमार्य का विश्वसनीय सूचक नहीं है, सही है। और कथन सेकंड, योनि छद केवल पहले संभोग के दौरान ही फटता है। तो योनि छद पहले संभोग के दौरान ही फटता है, तो ये गलत है। साइकिल चलाने या घुड़सवारी से भी फट जाता है, तो ये ऑप्शन गलत है दूसरा। तो यहाँ पे ऑप्शन एक सही है, ऑप्शन दो गलत है, ऑप्शन तीसरा इसका राइट आंसर होगा। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। निश्वसन क्षमता, ज्वारीय आयतन प्लस निश्वसन सुरक्षित आयतन, क्रियाशील अवशिष्ट क्षमता, निश्वसन सुरक्षित आयतन प्लस अवशिष्ट आयतन, जैव क्षमता, निश्वसन सुरक्षित आयतन प्लस ज्वारीय आयतन प्लस अंतःश्वसन सुरक्षित आयतन, अंतःश्वसन क्षमता, ज्वारीय आयतन प्लस अंतःश्वसन सुरक्षित आयतन। ऑप्शन एक राइट आंसर। नीचे कोशिका विभाजन की अवस्थाएँ दी गई है, इनको सही क्रम में जमाना है। तो जीवन गैप, जिसको जीवन प्रावस्था कहते हैं, जीवन प्रावस्था, फिर संश्लेषण प्रावस्था, फिर गैप जी टू प्रावस्था, फिर केंद्रक विभाजन और फिर कोशिका विभाजन। तो यहाँ पर ऑप्शन चार सही होगा। Zoology section B question number एक सौ छियासी से 200 तक, इनमें से पंद्रह क्वेश्चन है, पाँच क्वेश्चनों को तुम्हें छोड़ना है और दस ही क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि दस ही क्वेश्चनों की जांच होगी, बाकी क्वेश्चनों की जांच नहीं होगी। कथन एक, सूत्र कणिका और क्लोरोप्लास्ट दोनों दोहरी झिल्ली बंधित अंगक है, सही है। सूत्र कणिका की आंतरिक झिल्ली क्लोरोप्लास्ट की तुलना में अपेक्षाकृत कम पारगम्य होती है।
तो जो आंतरिक झिल्ली है वो क्लोरोप्लास्ट की कम पारगम्य होती है, ना कि माइटोकॉन्ड्रिया की। तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन तीन सही होगा। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। मीसोजोइक महाकल्प में पक्षी और सरीसृप थे। प्रोटेरोजोइक महाकल्प में निम्न कशेरुकी थे। सीनोजोइक महाकल्प में स्तनधारी थे और पैलियोजोइक महाकल्प में मत्स्य और एम्फीबियन थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। कथन, गौसे के स्पर्धी अपवर्जन सिद्धांत के अनुसार विभिन्न संसाधनों के लिए स्पर्धी दो निकटतम संबंधित स्पीशीज अनंत काल तक साथ साथ नहीं रह सकती। सही है। कथन दो, गौसे के सिद्धांत के अनुसार स्पर्धा के समय निकृष्ट निकाल दिए जाते हैं। यह सत्य हो सकता है जब संसाधन सीमित होते हैं। सही है। तो इसके लिए दोनों ही कथन सत्य है। ऑप्शन एक सही होगा। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। एक कोशिकीय ग्रंथि उपकला पाई जाती है आहार नाल की कलश कोशिकाएँ एक कोशिकीय होती हैं। संयुक्त उपकला पाई जाती है मुख गुहा की नम सतह पर। बहुकोशिकीय ग्रंथिल उपकला लार की ग्रंथियों में पाई जाती है और अंतःस्रावी ग्रंथिल उपकला अग्नाशय ग्रंथि को कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। तिलचट्टे के पाचन तंत्र से संबंधित सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। भोजन संग्रहित करने के लिए उपयोग आने वाली संरचनाएँ या भाग कहलाती है अन्नपुट। अग्र आंत्र व मध्यांत्र के संधि स्थल पर छह से आठ अंध नलिकाओं का वलन जठर अंधनाल कहलाता है। मध्यांत्र व पश्च आंत्र के संधि स्थल पर 100 से 150 पीले रंग के पतले तंतुओं का वलन मैलपीघियन नलिका कहलाता है, जो उत्सर्जन का काम करती है। भोजन को पीसने के लिए उपयोगी संरचनाएँ हैं पेशणी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन।
सानिध्य मध्यांश वृक्काणुओं से संबंधित निम्न कथनों से सही कथन का चयन करना है। तो सानिध्य मध्यांश वृक्काणुओं का हेनले पास काफ़ी लंबा होता है और मध्यांश में गहराई तक जाता है। ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर होगा। बाकी सब कंफ्यूजन करने वाले हैं। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। आरएनए पॉलीमरेज थर्ड, ये ट्रांसफ़र आरएनए का संश्लेषण करता है, यानी कि एसएनआरएनए और ट्रांसफ़र आरएनए। अनुलेखन का समापन होता है आर एच ओ कारक। व्यक्ति का संबंध है S N R N A R N P S से, और टाटा बॉक्स है उन्नायक। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। कथन फर्स्ट, प्रमस्तिष्क गोलार्ध तंत्रिका पट्टी द्वारा जुड़े होते हैं जिन्हें कार्पस कैलोसम कहते हैं, सही है। दूसरा कथन, मस्तिष्क स्तंभ में मेडुला ऑब्लोंगेटा, पोन्स और सेरिब्रम होते हैं। तो मत मस्तिष्क स्तंभ में मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क होते हैं, अग्र मस्तिष्क नहीं होता। अग्र मस्तिष्क सेरिब्रम में आता है, सेरिब्रम अग्र मस्तिष्क में आता है, इसलिए ये ऑप्शन गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन।
शुक्र जनन के संदर्भ में ए बी सी डी के सही विकल्पों को पहचानो। G N R H gonadotropin releasing hormone, दो हार्मोन होते हैं एल एच और F S F S H. तो बी यहाँ पे है, ए है F S H, B luteinizing hormone Leydig कोशिका पर कार्य करता है और एफ एस एच सर्टोली कोशिका पर कार्य करता है और एक कारक का स्राव होता है जो प्रशुक्राणु को शुक्राणु निर्माण में प्रेरित करता है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।
एबीओ रुधिर वर्ग प्रणाली के अनुसार पिता का रुधिर वर्ग बी पॉजिटिव, माता का ए पॉजिटिव, बच्चे का ओ ओ पॉजिटिव है। तो इनके क्रम से जीनोटाइप होंगे, यानी कि ये पिता का, ये माता का और लास्ट का बच्चे का। तो सारे ऑप्शनों में देखने के बाद में सही ऑप्शन ए आता है, तो यहाँ पर केवल ए इसका सही आंसर होगा ए। कथन एक, अस्थि मज्जा मुख्य लसिका अंग है जहाँ लसिकाणु सहित सभी रक्त कोशिकाएं उत्पादित होती है। ये बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है, पूरे के पूरे क्वेश्चन एनसीईआरटी लाइन से हैं। पहला ऑप्शन सही है। दोनों अस्थि मज्जा एवं थाइमस टी लसिकाणुओं के विकास एवं परिपक्वन के लिए सूक्ष्म वातावरण प्रदान करते हैं, ये भी सही है। तो दोनों कथन सही है, तो ऑप्शन एक इसका राइट आंसर होगा। वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब एक एंजाइम क्रियाविधि के उत्प्रेरकी चक्र के संदर्भ में सही अनुक्रमणीय चरणों का चयन करें। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, देखो क्रियाधार का सक्रिय स्थल पर बंधना, क्रियाधार का सक्रिय स्थल पर बंधना, फिर क्रियाधार एंजाइम सम्मिश्र का निर्माण होना, फिर क्रियाधार के रासायनिक बंध का टूटना, उत्पाद का मोचन और मुक्त एंजाइम का अन्य क्रियाधार से बंधने के लिए तैयार होना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, यानी कि पहला। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। पी तरंग आलिंदों का, पी तरंग आलिंदों का विध्रुवण, क्यूआरएस सम्मिश्र निलयों का विध्रुवण, टी तरंग निलयों का पुनः ध्रुवण और टीपी तरंग हृदय पेशी विद्युतीय शांत होती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन दो, ऑप्शन दो। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, एक्स एक्सोथैल्मिक गलगंड, ये कॉर्टिसोल का अत्यधिक स्राव, चंद्राकार चेहरा एवं अति ग्लूकोज रक्तता हो जाती है। एक्सोथैल्मिक गलगंड। सॉरी, यहाँ पे जो अतिकायता है वो वृद्धि हार्मोन से संबंधित है, तो बी का फोर ऑप्शन यहाँ पे है, तो ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर होगा। तो एक्सोथैलेमिक गलगंड ये होता है थायराइड हार्मोन का अतिस्राव एवं उभरे हुए नेत्रगोलक, नेत्रगोलक बाहर आ जाते हैं। अतिकायता वृद्धि हार्मोन का अत्यधिक स्राव होता है। कुशिंग सिंड्रोम, इसमें थायराइड हार्मोन का अल्प स्राव एवं अवरुद्ध वृद्धि होती है कुशिंग सिंड्रोम में। और क्रेटिनिज्म, कार्टिसोल का अत्यधिक स्राव, चंद्राकार चेहरा एवं अति ग्लूकोज रक्तता हो जाती है क्रेटिनिज्म। लास्ट का क्वेश्चन है, नीचे अरज्जुकी के विषय में कथन है। तो एनसीईआरटी में पांच, पांच बिंदु दे रखे हैं रज्जुकी और अरज्जुकी में अंतर के। तो इसमें अरज्जुकी की विशेषता ग्रसनी क्लोम छिद्र से छिद्रित, ये भी नहीं है। पृष्ठ रज्जु अनुपस्थित, सही है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पृष्ठीय है, ये गलत है। अधर भाग में होता है, ठोस होता है और दोहरा होता है, तो ये भी गलत, ये सही। और हृदय यदि उपस्थित है तो पृष्ठीय भाग में होता है, ये भी सही। और गुदा पश्च पूंछ अनुपस्थित होती है, ये भी सही है। तो यहाँ पर सी और सी और ए गलत है, तो सी और ए, सी ए तीनों ऑप्शनों में इसमें नहीं है, तो ये वाला सही होगा। तो ये थे हमारे पूरा एनसीईआरटी का आधार पर एक पेपर आया है। और जो अगर आपको और प्रश्न पत्र चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बॉटनी के, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ देख लेना। और चैनल पर जाकर के आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख लेना। वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।